गुड मोर्निंग स्टुडेंट कैसे हैं सब लोग देखो बच्चो मैं कुछ इंपोर्टंस कोषिंस लेके आए हैं इसके पहले भी मैंने बहुत सरी इंपोर्टंस गुशन दे चुका हूं और हर चाप्टर में जो कोश्चन शुर रीटी आने वाले ही वही कोश्चन दूंगा मैं बच्चो ज्यादा कन्फीज नहीं करूंगा देख बच्चो मैं अभी एलेक्टो स्टाटिक्स बच्चो यह थोड़ा चाप्टर लेंथी है I will repeat यह चाप्टर बच्चो लेंथी बहु बच्चो 80-90% इसमें शुरीटी होती है चलो ठीक है बच्चो तो इलेक्ट्र स्टाटिक है तीन मार के लिए वित ओप्शन चार मार के लिए देखो मारक में कोश्चन बहुत ज्यादा है तो बच्चो पहला कोश्चन है गौसियस थेरम और इस अप्लिकेशन अब गौसियस बच्चो इस थेरम से हम लोग लिख सकते हैं अलजब्री समॉआप चारज्जस कहें आग ऐसे अलजब्री सम्वा चार्जस यह इसका गौसियस थेरम है आगप्चो तो इस में स्पियर, सिलेंडर ऐसे डाइग्राम आंग अलग बसुए इसके सारपेस पर कितने चार्ज आ इसके दिए बच्चो हमारे पास फार्मूला है F is equal to 1 by 2 epsilon not ke square ठीक है यह constant बच्चो E is the electric intensity है epsilon मतलब permeability or prepase है यह mechanical force per unity रहा है इनर्जी density का भी वही फार्मूला होता है जान में रखना बच्चो energy density मतलब देखो कितनी अच्छी बात है हैगी नहीं फार्मूला याद रखनी कोई जड़रती नहीं है बच्चो तो energy density of medium यह दोनों question अच्छी तरह से करना बच्चो यह questions आते है polar and non polar molecules क्या होता है उसको भी अच्छी तरह से आपको करना है next बच्चो capacity of parallel plate condenser और different type जैसे कि parallel cylinder है ना spherical form में होती है यह भी करना है बच्चो इसमें और energy of charge condenser इसमें करते हैं बच्चो बहुत सारे confusion तो इस confusion को दूर करना पड़ेगा बहुत जरूरी है नहीं तो बच्चो बहुत बच्चे इसमें गपला करते है तो आपको energy कौन-कौन सी होती है तो formula one by two q square by c एक formula होता है होता है कि नहीं समझ में आ रहा है बच्चो दूसरा है one by two है ना one by two cv square है बच्चो energy का formula इसके बाद में one by two और एक formula होता है बच्चो इसमें qv बास समझ में आ रहा है q into v यह तीनों भी फार्मुले यह difference forming ऐसे पूछते है तो लोगों क्या लगता है energy energy of charge condenser in different form तो लोग क्या करते parallel plate condenser लिखते है spherical इसके diagram वो नहीं यह questions और यह questions आ लगे condenser in series and parallel series में क्या होता है और parallel में क्या होता है यह लिखना है बच्चो और यह बहुत important draw the label diagram भी questions आता है दो मार के लिए hundi graph generator के उपर या फिरोडी के लिए questions आ सकते है बच्चो तो बहुत सारी बच्चो ने मुझे comments में लिखते है रहा है numerical importance कोई नहीं होता है बहुत बार बोल चुका है अच्छी तरह से lecture सुनो पूरा इस फार्मुली के उपर आपको numerical आएगा तो फार्मुला पता होना चाहिए ना यह importance है बच्चो मैं थेरी important दे रहा हूं इसके साथ नुमेरिकल भी वही importance है आपके लिए दूसरा कुछी numerical नहीं कुछी नहीं कुछी नहीं कुछी नहीं कुछी नहीं कुछी नहीं बास समझ में रही बच्चो कोई attention all is well बच्चो सब खुशे देख बच्चो यह questions अच्छी तरह से कर लेना साथ में बच्चो छोटे-छोटे questions होते हैं इसमें यह भी अच्छी तरह से आपको अगर time मिलता है तो no problem कर सकते हैं जैसे कि what is the electric susceptibility state its unit and dimension ऐसे question पूछते रहते है capacitors क्या है capacitors की define उसके application uses यह भी questions कर आपके पास time है तो मैं बता रह देनती है लेकिन यह बहुत is very most important question आपको दे रहा हूं है तो बच्चो पढ़ाई करते रहे हैं thanks for watching this video and best luck for your study